नमस्कार मैं हूँ प्रग्या बिहारी न्यूज में आपका स्वागत है आज है 18 नवंबर खबरों के ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर बिजली रेट बढ़ाने को लेकर सामने आया उर्जा मंत्री का बयान बीपीएसी ने जारी किया प्रारंबिक परिक्षा का परिनाम अनाच खरीद पर नितीज सरकार की नई सर्थ अगले बहतर घंटे तक भारत ने पास सीमा पर नो एंट्री अगर तदकार टिकेट की बुकिंग में चाहते हैं कनफर्म टिकेट तो फॉलो करें ये ट्रिक अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों के ओर विस्तार से PGCIL ने 800 रिक्तियों के लिए भरती अधिसूशना जारी किया Power Grid Corporation of India Limited ने विविन डिसिप्लीन में फिल्ड इंजिनियर और फिल्ड सूपर्वाइजर के कुल मिला कर 800 रिक्तियों पर भरती के लिए अधिसूशना जारी किया है इस बद के लिए अगर सैचनिक योगिता की बात की जाए तो आवेदा को Relevant Engineering डिसिप्लीन में 55 प्रतीसत मार्क्स के साथ B.E.B.T.E.B.S.E. डिप्लोमा पास होने के साथ ही एक साल का working experience भी होना चाहिए एक चुकर योगियों मिद्वार इस रेकें से नोटी से जुरी हुई समसर जरूरी जानकारी और आवेदन करने के लिए जाकर चेक कर सकते हैं B.E.C.E. ने जारी किया प्राडंबिक परिक्षा का परिनाम बीते दिन गुरुवार को बिहार लोगसेवा आयोग की सरसठवी सयुक्त प्राडंबिक परिक्षा का रिजल्ट जारी कर दिया है इसमें सफल परिक्षारती अब मुख्य परिक्षा में शामिल होगे जो कि 29 दिसंबर को संभावित है जिसका रिजल्ट 14 मार्च को जारी किया जा सकता है इसमें सफल हुए अभियर्थियों का साक्षातकार 29 मार्च से सुरू होगा और परिनाम 28 माई 2023 को जानी किया जाएगा बता दे कि इस बार परिक्षा में 11607 परिक्षारती शफल हुए है परिक्षारती अपना रिजल्ट bpsc.bihar.nic.in पर या sttps.onlinebpsc.bihar.government.in पर भी चेक कर सकते हैं बताते चले कि bpsc ने 802 पदों के लिए यह बड़ी च्छान ली थी बिजली रेट बढ़ाने को लेकर सामने आया उर्जा मंत्री का बयान बिहार में जल्दी बिजली रेट को बढ़ाया जाना है ऐसे में उर्जा मंत्री विजंद्र यादर ने बिजली रेट को बढ़ाने को लेकर अपना बयान दिया है उन्होंने कहा कि बिहार में सभी चीजों का दाम बढ़ रहा है ऐसे में लोगों का वेतन भी तो बढ़ा है उन्होंने आगे कहा कि प्रधान मंत्री भी यही कहते हैं कि जिसका भी बिजली बिल ड्यूज है उनके लाइन कारदो बिहार विद्यूत विनियामक आयोग को एक अप्रेल 2003 से 35-40 फीस दी बिजली महंगी करने का प्रस्ताओ बिजली कंपनियों की ओर से दी जाएगी जिसके बाद इस पर जन सुनवाई की जाएगी और फिर फैसला लिया जाएगा और सरकार के पास प्रस्ताओ को भेज दिया जाएगा जानकारी के लिए बता दे कि बिहार के ग्रामीन और सहरी उवोकताओं को बिजली 6.05 रुपे प्रती यूनिट से लेकर 8.05 पांच सुने रुप बाबा नागारजुन हिंदी और मैथली के अप्रतीम लेखक और कवी थे, इनका असली नाम वैद्यनात मिश्र था, अपनी मात्री भारशा मैथली में उन्होंने यातरी उपनाम से लिखाता था, या उपनाम उनके मूल नाम वैद्यनात मिश्र के साथ मिलकर एक मेक हो गया काशी में रहते वे उन्होंने वैदेहे उपनाम से भी कविताई लिखी थी कबीर और निरारा की श्ट्रेनी के अखड और फकड लिखग नागा अरजुन ने हिंदी के अधरिक्त मैथली संस्क्रेट एवं बांगला में मौलिक रचनाई भी मैथली कावे शंगरा पत्रहीन नगन गाच के लिए उन्हें साहित अकादमी पुरुसकार से समानित किया गया उत्तर प्रदेश, हिंदी संस्थान तथा मध्य प्रदेश और बिहार की सिखर समान सहीत कई पुरुसकारों से समानित बाबा रागा अरजुन का जन्म 30 जुन 1911 को वर्तवान मधुवरी जिले के सदलखा में हुआ था वहीं 5 नवंबर 1998 को दम्मे के चलते उनका देहा वशान हो गया अनाज खरीद पर निदी सरकार की नई सर्थ बिहार में बरते धुए से हुए प्रदूर्शन को देखते वे बिहार सरकार के द्वारा अनाज खरीद को लेकर किसानों के लिए नई सर्थ जारी की गई है जिसके नुसार यह कहा गया है कि सहकारेता विवात केवल उनी किसानों को अरास देंगे जो यह वचन देंगे कि वे पराली नहीं जलाएंगे 133 के तहट आविश्यक कारवाई की जाएगी वहीं अगर पराली जलाने की घटना सही पाई जाती है तो उन किसानों के खिलाफ IPC 188 के तहट मुकदमा दर्ज किया जाएगा अगले 72 घंटे तक भारत नेपाल सीमा पर नो इंट्री भारत और नेपाल के अथिकाडियों के द्वारा एक उचसतर यह बैठक की गए जिसमें यह निर्ने लिया गया है कि नेपाल में आम चुनाव होने से पहले 72 घंटे तक भारत नेपाल सीमा सील रहेगी इस दोरान ना तो किसी को नेपाल से भारत जाने की अनुमती होगी और नहीं किसी को भारत से नेपाल जाने की अनुमती दी जाएगी जानकाडी के लिए बता दे कि नेपाल में आम चुनाव का मद्दान 20 नवंबर को होना है इस फैसले के बाद 17 नमंबर की आधी राज से भारत नेपाल के सीमा को सील कर दिया गया है इसके साथ ही अगर कोई व्यक्ति एरलाइन्स के माध्यम से नेपाल के लिए सफर करता है तो उन्हें अपना पासपोर्ट और टिकेट दिखाना होगा वही वैसी चीजे जो आपात काली सेवाओं में आती है उन्हें छूट दी गई है जिनमें एंबुलेंस, पानी के टैंकर, दूद के टैंकर आधी श्रामिल है बताते चले कि यह फैसला इसली लिया गया है ताकि चनाओं को सांती पुन तरीके से खत्म कराया जा सके बिहार में अगले साल चालू होगा दो एकनॉमिक कोरिडोर बिहार में पिछले कुछ सालू में सरको को लेकर सबसे ज़ादा काम हुआ है वही इन सब के बीच में एक खबर सामने आ रही है कि जिसमें यह बताया जा रहा है कि बिहार में दो economic corridor का निर्मान बहुत ही चल्द होने वाला है अगर हम पहले economic corridor की बात करें तो यह वारा नसी से सुरू होकर बिहार में और अंगाबाद के रास्ते चोड़ दाहा तक जाएगी इस corridor के निर्मान में करी 5,000 करोड रुपे खर्च होने की बात कही जा रही है तो वहीं इसकी कुल लंबाई 262 किलो मीटर है जिसके लंबाई बिहार में 137 किलो मीटर की होगी वहीं अगर हम दूसरे corridor की बात करें तो यह corridor पटना के बक्तियारपूर से सुरू होकर राची के और मांची तक जाएगी जिसके लंबाई 282 किलो मीटर है बता दे किस कॉरिडोर के बनने में करीब 7000 करोड रुपे खर्च होने की बात कही जा रही है जिसके लंबाई बिहार में 135 किलो मीटर की होगी इसके साथ ही पटना में कनहौली रामनगर सहित 3 सरकों का करीब 311 किलो मीटर लंबाई में अगले साल नर्मान पूरा हो जाएगा आज से कटिहार में अगनीवीर भरती रैली शुड़ू इस रैली की सुरवाद दो पहर दो बजे से गड़वाल मैदान सेना कैम सिरसा कर्टिहार में होगी बता दे किस भरती रैली को लेकर विधिववस्था सधारन के लिए डंडाधी कारी पुलिस बलो की प्रतिन्युक्ति करने की भी अनुरोद की गई है बिहार के दिव्यांग भी आपदा में कर सकेंगे अपना बचाओ जाएगा हाला कि इसके लिए प्रत्थम चरण की ट्रेनिंग में पटना के पांच दिव्यांग स्कूलों को चुना गया है जिन में पढ़ने वाले छेसो चात्रों को शामिल किया जाएगा वही अगर राजे की बात करें तो राजे में पूरे तीन लाख स्कूलों में सेंसर को लेकर दिव्यांग को जागरुख किया जाएगा इस ट्रेनिंग के दौरान दिव्यांगों को यह भी सिखाया जाएगा कि वे खुद के साथ साथ अपने पैरेंट्स को भी कैसे बचा सकते हैं ड्रग इंस्पेक्टर निकला काली कमाई का कुबेर विजलेंस की टीम के दौरा जब घुसखोड ड्रग इस्पेक्टर नवीन कुमार की घर छापे मारी की गए तो इंस्पेक्टर घुसखोडी की रकम अपनी आयाशी में उड़ाता हुआ रंगे हाथों पकड़ा गया बता दे कि विजलेंस की टीम की दौरा की गई छापे मारी की दौरान उसके ठिकाने से 2,50,000,000 बढ़ामद हुए इसके साथ ही जब घर की और भी तलासी ली गई तो सोने के बरतन और जेवरात बढ़ामद हुए है जिसके बाद यह तेकर विजलेंस की टीम पूरी तरह से चौक मिली जानकारी के अनुसार ड्रग इस्पेक्टर ने सीधा मरी जिले के एक दवा दुकान के भौतिक सत्यापन के नाम पर 2,00,000,000 रुपे रिस्वत की मांग की गई थी जिसके बाद दवा दुकानदार ने इसकी स्थिकायत विजलेंस विभाग से की गई मिली जानकारी के बाद ही विजलेंस की टीम के दौरा ड्रग इंस्पेक्टर के घर चापे मारी की गई जाने किसा चौपाल कारेक्रम का मुख्यो देश बिहार सरकार के ओर से सभी पंचायतों में किसान चौपाल काडिकरम लगाया गया है जिसमें किसानों को क्रिसी से जुरी सभी चीजों के बारे में जानकारी दी जाएगी जानकारी के लिए बता दे कि बिहार सरकार के दौरा लगाई गई इस किसान चौपाल की सुरवात 15 नवंबर से कर दी गई है जो की 5 दिसंबर तक चलेगी इस चौपाल में नुकरनाटक के जरिये किसानों को जागरूप करने का काम किया जा रहा है इसके साथ ही कृसी विवाग के दौरा किसानों को यह भी जानकारी दी जा रही है कि वे किस तरह अपनी आमदनी में व्रिधी कड़ा सकते हैं और किस तरह से आत्मन निडभर बन सकते हैं इस कारेक्रम का मुख्यों देश यही है कि किसानों तक सभी महत्वकांची योजनाओं को पहुँचाया जा सके उनकी दिक्कतों का समधान उन तक पहुँचाना कृजिकी नविंतम तकनीकी की जानकारी देना किसानों तक संगठन के गठन के बाड़े में जानकारी देना है कोरोना का खत्रा कम होने के बाद हवाई यात्रियों को बड़ी रहत नागरिक उड्यान मंत्राले के दोरा कोरोना काल के दोरान या नियम लागू किया गया था कि विमान यात्रा के दोरान यात्रियों को फेस मास्क पहनना जरूरी है नहीं तो यात्रियों को जुर्माना देना पर सकता है बता दे कि अब इस नियम में छूट दे दी गई है नागरिक उडेयन मंत्राले के दोरा कहा गया है कि अब हवाई यात्रा के दोरान फेस मास्क अनिवारे नहीं होगा और नहीं फेस मास्क को लेकर फ्लाइट के अंदर की जाने वाली घोशना में जुर्माना या दंडात्मक कारवाई के बाते कही जाएंगे इसके साथ ही उन्होंने बताया कि इस बारे में स्वास्ते और परिवार कल्यान मंत्राले के दोरा समिच्छा बैठक भी की गई है सुल्तान पैलिस इस वजह से है बेहत खास। सबसे बेहतरीन इसका छट है जिसके सजावट में सोने की पाउडर का इस्तमाल किया गया है यह एक आलिस्तान महल है जिसकी खूबसूरती बस देखते ही बनती है वहीं इस पैलिस को लेकर यही भी खबर सामने आई है कि इस पैलिस को पांक सितारा हेरिटेज होटल में तब जोरी सबसे बनती है बता दे कि जिन चार्शररर्य ध्र गया है जिसे यह भी अल्चर diver के नहीं होगै जिसके साथ ही सब्ताब में एक जमालपूर के रास्त चल रही कामख्या गया एक्स्प्रेस का परिचालन 5 दिसंबर से 27 फरवरी और गया से कामख्या के बीच 6 दिसंबर से 28 फरवरी तक नहीं होगा इसके साथ ही विक्रम शिला एक्स्प्रेस अप और डाउन मार्क में सब्ता हमें 5 दन ही चलेगी इसे लेकर रेलवे के दौरादी सूचना जारी कर दी गई है बिहार में गुरुजी ने कर दिखाये ऐसे कारणामे जिसे देख बीडियो का चक्राया सर बिहार के सिक्षक व्यवस्था को लेकर आई दिन बाते की जाती है इसी बीच एक और मामला भागलपुर से आया है जहांके सिक्षक ने ऐसा कारणामा दिखाया है कि बीडियो का सर चक्रा गया जानकारी के लिए बता दे कि बीडियो भागलपुर जिले में नवगचिया के कोसी पार पंचायत खैरफुर कदवा के प्रात्मिक विद्याले निरिक्षन करने के लिए पहुँचे थे जहां उनका दिमाग तब घुमा जब उन्होंने वहां की एक दिवार पर कारयाले की जिसके जवाब में प्रिंसिपल ने O-R-I-G बताया जिसके बाद जब उन्होंने प्रिंसिपल से उनके नाम के स्पेलिंग पूछी जिस पर उनका जवाब P-O-N था इसे दौरान इस पूरी घटना का वीडियो बना लिया गया और इसे सोशल मीडिया पर पोस्ट कर दिया जो अग तेजी से वाइरल हो रहा है बिहार में 44,000 पदों पर होगी बिहार पुलिस की बहाली मुखे मंदरी नितिसकुमार के दौरा यहाइ एलान हड़ी कर दिया गया है कि जल्द भी बिहार में 44,000 पदों पर बिहार पुलिस की बहाली की जाएगी उन्होंने घोशना करते वे कहा था कि बिहार में 1.5-2 लाग पुलिस कर्मियों की बहाली का लक्षे रखा गया है इनमें से 44,000 पदों की रिक्तिया जल्द भरी जाएंगे इसके लिए उन्होंने अधिकारियों को निर्देश भी दे दिया है रितीस कुमार ने आगे कहा कि अभी देश के अलग अलग राज्यों में 1 लाग की आबादी पर 115 से जादा पुलिस कर्मी की संक्या है जिसको ध्यार में रखते वे बिहार में भी इसे बढ़ा कर 116-117 करनी का निर्णय लिया गया है पुलिस कर्मीयों की बहाली के साथ प्रस्रिक्षन का काम भी समय पर पूड़ा किया जाएगा वहीं हर थाने में महिला पुलिस कर्मीयों को भी पदस्था पुद किया जाएगा बिहार में आज क्या रहेगा मौसम का हाल बिहार की राजधानी पटना समेत राजे में जाहतर हिस्सों में पचुआ और उत्री पचुआ हवाओं की रफ्तार लगातार बन रही है जिसके कारण तापमान में गिरावट देखने को मिल रही है राजे के तापमान में उतार चरहाव देखने को मिल रहा है मौसम विभाग के अनुसार बीते दिन गुरुबार को राजे में पच्छुआ हवाओं का प्रवाल लगभग 8-10 किलो मीटर प्रती घंटा रहा इसके साथ मौसम विभाग के दोरा यह भी कहा गया है कि पच्छुआ हवाओं के कारण राजे का मौसम अगले आने वाले 5 दिनों तक सुस्क बना रह सकता है और यही वज़ा है कि तापमान में उतार चराओ देखनी को मिल सकता है वही अगर आज के मौसम की बात करें तो आज राजे में पच्छुआ हवाओं का प्रभाह 9 किलो मीटर प्रती घंटा रहेगा इसके साथ ही अधिक्तम तापमान 28 डिग्री सेल्सियस और निम्तम तापमान 13 डिग्री सेल्सियस रहेगा IRCTC ने बनाया special food plan ट्रेन में खाने को मिलेगा दही चुरा व लिट्टी चोखा आए दियन रेलवे की दोरा कुछ न कुछ बदलाव किया जाता है इनी बदलावों में से एक बदलाव और किया गया है चल रहे मीडिया रिपोर्ट्स के नुसार इंडियन रेलवे कैटरिंग और टुरिस्म कॉर्पोरेशन के दोरा यह बदलाव किया गया है कि बिहार से लंबी दूरी तक जाने वाले ट्रेनों में स्थानी अस्तर के लोग प्रिये भोजन वा नास्ता यात्रियों को मुहिया कराया जाएगा इस बदलाव के तहत पुर्व मधर रेल की ट्रेनों में यात्रियों को नास्ते में चूरा दही लिट्टी चोखा गुगडी मखाना खीर मिलेंगी आई आर सीटी से मिली जानकारी के अनुसार इस सुवधा को ट्रेनों में उपलद कराने के लिए ववस्ताफ सुरू कर दी गई है वहीं खानपान से जुरे सेवाओं में और भी सुधार लाने के लिए रेल मंतराले के दौरा आई आर सीटी सी को यह भी छूट दे दी गई है कि वो मेन्यू में बदलाव कर सकते हैं बता दे कि छेत्रिये संयुक्त महाप्रबंधक IRCTC के अनुसार या बदलाव इसलिए किया जा रहा है ताकि छेत्रिये खानपान को बढ़ावा दिया जा सके अगर ततकाल टिकेट की बुकिंग में चाहते हैं कनफॉर्म टिकेट तो फॉलो करें ये ट्रिक भारतिये रेलवे क प्रेटरिंग एन टुरिज्म कॉर्पोरेशन के दोरा वेबसाइट पर ततकाल टिकेट बुक करने की शुविधा दी जाती है लेकिन कहीं बार यात्रियों की सिकायते होती हैं कि उन्हें डिजर्वेशन टिकेट नहीं मिल पाता ऐसे भी IRCTC के दोरा एक टिकेट बताई यहां यात्री का नाम चंत थी लिंग, बर्त, खाना और आदी जैसे डिटेल्स को फिल करें इसके बाद सब्मिट बटन पर क्लिक कर दे इसके बाद पैसेंजर के डिटेल्स की मास्टर लिस्ट बन जाएगी फिर बुकिंग करते वक्त माई पैसेंजर लिस्ट पर क्लिक यह है कि यहां एक कंफर्म टिकेट पाने के लिए एक असरदार ट्रिक है लेकिन यहां कोई गारेंटी नहीं है कि आपको सौफीज दी कंफर्म टिकेट मिली जाएगी आएकर छापे मारी को लेकर सामने आई समीर महा सेट की सफाई बीते दिन गुरुवार को जाच एजेंसी के दौरा उद्योग मंत्री के सभी ठिकानों पर छापे मारी की गई जिसने परिशान होकर उन्होंने सफाई देते वे कहा कि पटना में जिन जब हो पर आएकर विभ है कि जिन कार्णों से छापे मारी की जा रही है वह जांच का विशह है बता दे कि अब तक क्यों ही छापे मारी को आएकर विवाग को क्या मिला है इस बात की कोई जानकारी नहीं मिल पाई है तेश्व यादव का बीजेपी पर हमला बीते दिन गुरुवार को आईकर विवाक के दोड़ा उद्योग मंत्री समीर महासेट के बारत से जादा ठीकानों पर छापे मारी की गई जिस पर उप मुखे मंत्री ने आरजेटी ओफिस पहुँच बीजेपी पर तंचकसा है उन्होंने कहा कि अभी तो ये शुरुवात है हमारे साथ 2024 तक यही होते रहेगा बीजेपी को बात पता है कि 2024 में उसका खात्मा होने वाला है और यही वज़ा है कि पार्टी ये सभी ल T20 सीरीज की सुरुवात से पहले कोच लक्षमन का सफलता मंत्र 18 नमंबर से यानि कि आसे भारत और न्यूजिलाइन के बीच T20 सीरीज की सुरुवात होने से पहले NCA head VPS लक्षमन ने सफलता का मंत्र बताया है उन्होंने कहा कि T20 format में आपको आजादी के साथ और नीडर हो आप T20 क्रिकेट में खुद को व्यक्त करते हैं तब ही आप खुद को सफल होते देख सकते हैं उन्होंने कहा कि मेरे अंसार T20 क्रिकेट में खुली और सपस्ट सोच की जरूरत होनी चाहिए मैंने इस खिलारियों के साथ जो भी समय बिताया है उन्हें अदबुत अंतराश् लगता है कि उनकी यही सबसे बड़ी तागत है भारत की इतिहास में आज की तारीख कई कार्णों से है दर्च माराजस जैस सिंग दुट्या ने 1727 में जैपूर सहर की अस्थापना की सहर के वास्तुकार बंगाल के विद्याधर चक्रवर्ती थे को 1972 में राश्ट्रिये पस में से एक बटु केश्वर दत का जर्म 1910 में हुआ तमिल भाशा के विद्वान और प्रख्यात समा सुधारक चितंबरम पिल्लई का 1936 में निधन परमवीर चक्र से सम्भानित भारतिये सैनिक सैतान सिंग का निधन 1962 में हुआ धिरेंदरनात गाउंगली बंगाली सिनेमा के प्रसद अभिनेत और निर्देशक धिरेंदरनात गाउंगली का निधन 1978 में हुआ अशोक चक्र से सम्भानित भारतिये वायुशेना के सहीद गरूर कमांडो में से एक जोती प्रकाश निराला का निधन 2017 में हुआ वायरल खबर में आज हम बात करेंगे संसद के आगामी सीद कालिन सत्र के बारे में शोचल मीडिया पर कही सूचना ये वायरल होती है लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है इसी करी में आज हम बात करेंगे आगामी संसत के सीद कालिन सत्र में एक विधयक पेश किये जाने के बारे में दरसल P.I.B. ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि एक ट्वीट में फरजी दावा किया जारा है कि संसत के आगामी सीद कालिन सत्र में एक विधयक पेश किया जाएगा जिसके द्वारा खूफिया ब्यूडो प्रात्मी की दर्च करने, मामले की जाच करने और पूश्ताच के लिए लोगों को बुलाने में सक्चम हो सकता है P.I.B. ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि ये दावे पुर्णता, फरजी एवं तत्यहीन है संसत के आगामी सीद कालिन सत्र में इस तरह का कोई विध्यक पेश नहीं किया गया है जाने वाट्सअप का पूल फीचर कैसे करता है का? मेटा ने हाली में अपने वाट्सअप यूजर्स के लिए नए फीचर्स पेश किये थे इनी फीचर्स में से एक फीचर पूल भी है बता दे कि अगर वाट्सअप चैट में एक बार पूल बन जाने के बाद इसके लिए बारव विकल्प मिलेंगे वहीं अगर ग्रूप के सदस्यों के साथ पूल साचा करने के बाद वे अपनी पसंद के अनुसार एक विकल्प चुन सकते हैं के साथ ही जैसे ही कोई नया वोट जोडा जाता है तो पूल अपने आप अपडेट हो जाता है यूजर पूल परिणामों को देखने वालों से संबंधित जानकारी देख सकते हैं वे सी वोट विकल्प पर टैप करके यह भी जान सकते हैं कि किसने पूल देखा है अगर आप भी पूल क्रियेट करना चाहते हैं तो अपने मुवाइल दिवाइस पर पर स्नल चैट खोले अब मौजूद अटाच बटन पर टैप करे और उसमें से पूल आइकन चुने और पूल क्रियेट हो जाएगा अब आस्क विकल्प के माध्यम से आप जो प्रशन पूछना चाहत इसके साथ ही बरते हैं आज के सवाल के उर आज का सवाल है आपके रुसार किसान चोपाल कारेक्रशन की सुरुवात होने से किष्राणों को क्या फाइदा मिलेगा आप अपने जवाब हम है हमारे कमेंट सेक्षन में लिखकर ज़रूर बताए आजके लिए इतना ही बिहार क तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे बियाई न्यूज और साथ ही अगर आप यूटूब से देख रहें तो चांको सबस्क्राइब करना और अगर आप फेस्बूक से देख रहें तो पेस को लाइक करना ना भूले धन्यवाद